हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर मेरे YouTube channel CA Jitendra Chauhan में। तो दोस्तों, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं और ये जो टॉपिक हमारा रिलेटेड है, ये हमारा जो टॉपिक है रिलेटेड है, ये हमारा है ITR-U से। आप ITR-U के बारे में जानते हैं। हम आज ITR के बारे में जानेंगे, कौन ITR-U file कर सकता है, कौन ITR-U file नहीं कर सकता है, और ये डिटेल में हम इसके बारे में जानेंगे। ITR-U हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे व्यक्ति जो जिन्होंने 2 इयर्स की रिटर्न फाइल नहीं करी है, वो अपनी रिटर्न फाइल ITR-U के तहत फाइल कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा बेनिफिट है, क्योंकि अगर बैंकों में आपको लोन लेना है और आपने अगर 2 इयर्स की रिटर्न फाइल नहीं करी है तो आप ये इसके थ्रू आप अपनी 2 इयर्स की रिटर्न फाइल कर सकते हैं प्रीवियस ईयर की। चलिए जानते हैं। Person eligible for filing updated return under section 139 subsection 8A हमें बताता है कि ITR-U क्या है। देखो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ऑल पर्सन लिखा है यहाँ पर। क्या लिखा है? All person. All person में individual, HUF, firm, LLP, company, AOP, BOI are eligible file updated return. मतलब सभी लोग इसको फाइल करने में के लिए एलिजिबल हैं। But the tax payer needs to meet the following criteria file the updated return. पहला क्या क्राइटेरिया है कि updated return can be file only यदि tax payer has not file the return of income earlier, there are error या ओमिशन। मतलब कौन रिटर्न फाइल कर सकता है? जिसने पहले रिटर्न फाइल ना करी हो या उसकी रिटर्न में कोई एरर या कोई भूल चूक हो चुकी हो किसकी ओरिजिनल रिटर्न में। मतलब जिन्होंने रिटर्न फाइल नहीं करी है वो भी रिटर्न फाइल कर सकते हैं, और जिन्होंने रिटर्न फाइल करी है लेकिन उनकी रिटर्न में कुछ गलती हो रह गई है या कुछ चीज़ वो भूल गए हैं तो वो फाइल कर सकते हैं। सेकेंड क्या है? Updated return can be file only यदि tax payer has to disclose the additional income. देखो, दूसरी चीज़ ये है कि आप अपडेटेड रिटर्न जब फाइल कर सकते हैं जब आप कुछ एडिशनल इनकम उसमें डिस्क्लोज करें, मतलब आप इनकम बढ़ाएं, इनकम को आप कम नहीं कर सकते थे, आप बढ़ा सकते हैं। Miss the earlier and should pay the additional tax. और देखो आपको क्या हुआ, एडिशनल इनकम दिखाना पड़ेगी और आपको एक एडिशनल टैक्स पे करना पड़ेगा, तभी आप ITR-U file कर सकते हैं, नहीं तो आप ITR-U file नहीं कर सकते। मतलब दो कंडीशन, एक तो आपने रिटर्न फाइल ना करी हो या फिर रिटर्न आपने फाइल कर दी हो लेकिन उसमें कोई गलती रह गई हो। दूसरा ये कि आप उसमें एडिशनल इनकम दिखाएं और आपको एडिशनल टैक्स पे करना चाहते हैं तो आप इसे कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है कि इसके लिए एलिजिबल कौन है। सेकेंड चीज़ जो हमारी है कि who is eligible, eligible कौन है ITR-U file करने के लिए। तो देखो, are you eligible for filing updated return, condition let the our first second third proviso, selecting the ITR form. कौन कौन से फॉर्म हो सकते हैं इसके लिए? ITR 1, ITR 2, ITR 3, ITR 4। Filing the updated return. आप इन फॉर्म के बारे में जानते हैं, अगर नहीं जानते तो मैं आपके बारे में इसके बारे में वीडियो बना दूंगा।
इसमें क्या है, इसमें बोलता है कि reason for updating return your income. आप रीजन क्या कारण है कि आप ITR-U file करना चाहते हैं। रिटर्न प्रीवियसली not file, आपने प्रीवियस में रिटर्न फाइल ना करी हो। इनकम not prepare correctly, आपने करेक्ट इनकम ना दिखाई हो। रॉन्ग हेड में आपने इनकम फाइल कर दी हो, चूज कर लिया हो, जैसे आप सैलरी की इनकम थी आपने उसे बिजनेस हेड में डाल दिया। Reduction of the carry forward losses, आप अपने कैरी फॉरवर्ड लॉसेस को कम करना चाहते हो, या आपने reduction of the unabsorbed depreciation, या रिडक्शन ऑफ टैक्स क्रेडिट 115 JB जो कि हमारा मेड क्रेडिट वाला होता है, या आपने रॉन्ग रेट से टैक्स पे कर दिया हो, या अदर रीजन। इन सब रीजन के से आप ITR-U file कर सकते हैं। लेकिन दूसरी कंडीशन है कि person not eligible file to ITR update return. ये भी इंपॉर्टेंट है कि कौन से पर्सन है जो ITR-U file नहीं कर सकते हैं। देखो इसमें ऑल पर्सन लिखा हुआ है, उसमें यदि मान के चलो it is return of loss, अगर आप अपने लॉस दिखाना चाहते हो तो आप ITR-U file नहीं कर सकते हैं। दूसरा, it is affected the decrease the tax liability, अगर आप अपनी टैक्स लाइबिलिटी को कम करना चाहते हो या आप अपने इंक्रीजिंग the refund या अपने रिफंड को बढ़ाना चाहते हो तो आप ITR-U file नहीं कर सकते हैं। अगर आपका केस सर्च में आ गया है, search has been 132 books of account, तो आप ITR file नहीं कर सकते हैं। अगर आपका सर्वे हैज बीन कंडक्ट 133A के तहत, तो आप रिटर्न फाइल नहीं कर सकते हैं। यदि आपका असेसमेंट is pending है या कंप्लीट हो चुका है तो आप ITR-U file नहीं कर सकते हैं। या assessing officer has inform about the assessee under the specify act, या आपको क्या हुआ सेक्शन 90 या 90A के तहत आपको कम्युनिकेट किया गया है before date of filing return. यदि कोई प्रिकॉशन प्रोसीडिंग है आपके अगेंस्ट तो आप नहीं कर सकते हैं। Tax payer belong to such class of person are notify the board of director. तो इतने लोग क्या कर सकते हैं, इतने लोग ITR-U file नहीं कर सकते हैं। हम इसकी प्रैक्टिकल भी देखेंगे, मैं आपको अभी अपने इसके बारे में बता रहा हूँ कौन इसके लिए एलिजिबल है कौन नहीं है। दूसरी चीज़ है, आप कब तक ITR-U file कर सकते हैं, इसकी टाइम लिमिट बताई गई है। The time limit for filing updated return is 2 years from the end of the such relevant assessment year. अब देखो सबसे पहली चीज़ क्या होता है, एग्जाम्पल समझते हैं हम। देखो इसमें बोला कि फॉर असेसमेंट ईयर 2021, देखो असेसमेंट ईयर 2021 तो उसका फाइनेंशियल ईयर क्या होगा 19-20। The due date of filing updated return कितनी है उसकी 31 मार्च 2023 है, जो कि हमारी निकल चुकी है। इसका मतलब हम क्या कर सकते हैं, हम असेसमेंट ईयर 20 और 21 की रिटर्न फाइल ITR-U file नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसका जो डेट है वो निकल चुकी है। लेकिन हम ITR assessment year 21 और 22 के लिए, जो कि हमारा फाइनेंशियल क्या है 20 और 21 है, इसकी due date of filing update return कब तक है इसकी 31 मार्च तक है। क्या है, 31 मार्च तक है। तो आप इसको अभी आप फाइल कर सकते हैं। और असेसमेंट ईयर 22-23 की जो हमारी फाइनेंशियल ईयर 21-22 है, इसकी ड्यू डेट क्या है, इसकी ड्यू डेट है 31 मार्च 2025। तो आप इसको भी फाइल कर सकते हैं। मतलब इन 2 ईयर्स की आप रिटर्न ITR-U file कर सकते हैं। अब ITR-U file करने पर आपके ऊपर क्या लगेगा, तो चलिए जानते हैं।
देखो, सबसे पहले जो updated return can be file only with the penalty. आप पेनाल्टी के साथ ही आप ITR-U file कर सकते हैं। The penalty for filing update return is follow. अगर आपने फाइल करते हैं आप विद इन 12 मंथ, अगर आपके रिलेवेंट असेसमेंट ईयर के एंड से आप अगर विद इन 12 मंथ में उसको आप फाइल करते हैं रिलेवेंट असेसमेंट ईयर से, तो आपकी पेनाल्टी क्या रहेगी, 25% एग्रीगेट ऑफ टैक्स और interest payable on the filing of the update return. मतलब जो भी आपका टैक्स बनेगा, और जो आपकी इंटरेस्ट रहेगा उसका प्लस आपको 25% आपको पेनाल्टी पे करना पड़ेगी। लेकिन अगर फाइल करते हैं after 12 month from the end of the relevant assessment year, तो पेनाल्टी कितनी हो जाएगी आपकी, 50% हो जाएगी आपकी एग्रीगेट टैक्स की और इंटरेस्ट की, जो अभी हमने ऊपर समझा था। यहाँ पर 25 की क्या हो जाएगा, 50% हो जाएगा। Section 140B provide for payment and computation of the tax interest fees additional income tax paid updated return. I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अब हम इसको ITR assessment year हम 22-23 की हम प्रैक्टिकल ITR-U कैसे फाइल करते हैं हम उसके बारे में जानेंगे। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you very much. आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।